श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए बांके बिहारी के चमत्कार की एक और नई कथा लेके आया हूँ। ये बांके बिहारी के चमत्कार की 11वीं कथा है। इससे पहले की कथा मैं आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से सुन सकते हैं। वृंदावन में एक बांके बिहारी का भगत था, बड़ा ही निष्काम था। बांके बिहारी से कुछ नहीं चाहता था, केवल और केवल प्रेम। हे बांके बिहारी, तू देना चाहे तो प्रेम दे, न देना हो तो वो भी मत दे। पैसे से वो एक दुकानदार था। रोज प्रतिदिन बांके बिहारी जी के मंदिर में जाता और फिर बाकी समय गौ सेवा में, दान में बड़े ही धर्म के काम करता था। बीमार और असहाय लोगों की भी सहायता करता था। जब बांके बिहारी जी के मंदिर में जाता तो उसे बांके बिहारी नहीं दिखते थे, एक ज्योति दिखती थी, केवल एक प्रकाश। और जब बिहारी जी से मिलने जाता, न कोई दिया जलाता, न कोई माला लेके जाता, न कोई पूजा करता, केवल और केवल एक काम करता था जो उसके पिता ने उसे कह रखा था और उस बात को उसने जीवन मंत्र बना लिया था। उसके पिता ने कहा था कि बेटा देख, बिहारी जी की सेवा तो भाव से होती है और सभी में बिहारी जी हैं, तो उनकी संतान किसी भी तरह से दुखी न हो, क्योंकि सभी उनकी संतान हैं। पशु पक्षी जीव मनुष्य कोई भी असहाय न हो, दुखी न हो, तो सबकी सेवा करना बेटा। जैसा मैंने आपको पहले बताया, तो इस तरह से वो सेवा करता था सभी जीवों की, बिहारी जी मान के। अब जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जब वो बांके बिहारी का दर्शन करता तो उसे एक ज्योति दिखाई देती थी। जब अन्य लोग बांके बिहारी का दर्शन करते तो कोई कहता कि श्रृंगार इतना प्यारा है, कोई कहता कि आंखें इतनी प्यारी हैं, कोई कहता भगवान की पोशाक इतनी प्यारी है, कोई कहता भगवान का मुकुट इतना सुंदर है। लेकिन वो देख ही नहीं पाता था, उसे तो केवल एक ज्योति ही दिखाई देती। रोज ऐसा होता। एक दिन बिहारी जी से उसने कहा, हे बिहारी जी, आप सबको तो इतना सुंदर दर्शन देते हो, लेकिन जब मेरे दर्शन की बारी आती है, मुझे देखना होता है, तो केवल आप एक ज्योति दिखाई देती है, तो केवल एक ज्योति दिखाते हो, क्या बात है? बहुत हो गया बिहारी जी, ऐसा है अगर मुझे कल आपका दर्शन नहीं हुआ तो मैं अपने प्राण त्याग दूंगा यमुना जी में कूद के, देख लेना आप।
वो ये बात कहकर मंदिर से चला गया। अब तो बिहारी जी को भी बड़ी चिंता हुई कि अरे अगर मैंने इसे कल दर्शन नहीं दिए तो ये तो सच में प्राण त्याग देगा। बड़ा भगत था। कहते हैं उसी रात बांके बिहारी जी एक कोढ़ी था, उस कोढ़ी के सपने में आए हैं। वो कोढ़ी रोज जाके मंदिर के रास्ते में बैठता था। भगवान प्रकट हुए, उसने कहा प्रणाम बिहारी जी, मैं इस लायक तो नहीं हूं, आप सपने में आए, लेकिन आए हैं तो कहिए मैं क्या सेवा करूं। बिहारी जी बोले देख, तू अपना कोढ़ ठीक करना चाहता है? उसने कहा हाँ प्रभु। तो कहा कि सुबह एक भक्त आएगा मेरा दर्शन करने के लिए और तुम उसके चरण पकड़ लेना और छोड़ना मत। बोले कब तक? बोले जब तक मत छोड़ना, जब तक वो ये ना कह दे कि हे बिहारी जी इसका कोढ़ ठीक कर दो। वो बोला ठीक है प्रभु, लेकिन प्रभु एक बात बताओ, मैं उसे पहचानूंगा कैसे? तब भगवान ने कहा जिसके पैरों से तुम्हें प्रकाश निकलता हुआ दिखाई दे वो ही मेरा भक्त है। बोले ठीक है बिहारी जी। बिहारी जी की बात मान के वो कोढ़ी मंदिर के रास्ते में बैठ गया। सुबह हुई। सुबह होने पर वो भक्त बांके बिहारी का दर्शन करने गया और वो कोढ़ी मंदिर के रास्ते में बैठा था। जैसे ही उसके पैरों का प्रकाश देखा तो वो कोढ़ी चरणों में गिर गया। वो भक्त बोला कि छोड़ो भाई, तुम कौन हो, मुझे बिहारी जी के दर्शन के लिए जाने दो। उसने कहा कि ठीक है मैं जाने दूंगा, लेकिन पहले आप ये कहो कि मेरा कोढ़ ठीक हो जाए। वो भक्त बोला अगर मेरे कहने से ठीक होता तो न जाने कितनी दुनिया तुझे दुआ दे चुकी होंगी, तो तेरा कोढ़ ठीक न हो गया होता, तू मेरा पैर छोड़ दे। वो कोढ़ी भी जिद करके बैठ गया, जब तक आप ये न कहोगे कि हे बिहारी जी इसका कोढ़ ठीक कर दे तब तक मैं हटूंगा नहीं। अब तो वो भक्त भी बड़ा परेशान, दर्शन के लिए देर हो रही थी, पहले ही वचन दे के आया था अगर आज आपने दर्शन नहीं दिए तो मैं यमुना जी में कूद जाऊंगा। अब तो उस भक्त ने परेशान होकर झल्ला कर कहा कि जाओ बिहारी जी तुम्हारा कोढ़ ठीक करें। ऐसा उस भक्त ने कहा और कह करके चला गया। अब वो भक्त जैसे ही मंदिर में पहुंचा, क्या देखता है कि बांके बिहारी दर्शन दे रहे हैं। बड़ा ही सुंदर श्रृंगार है, बड़ा ही सुंदर उनका रूप है, मोटी मोटी आंखें हैं, कजरारी घुंघरारे बाल हैं, सुंदर पोशाक है, सुंदर नेत्र हैं, सुंदर कपोल हैं। दर्शन आज पहली बार दिए और रोने लगा। बिहारी जी के दर्शन हो रहे हैं। और पूछा कि बिहारी जी इतने दिन से मैं आया, तुमने मुझे दर्शन नहीं दिए और आज तुम मुझे दर्शन दे रहे हो, क्या बात है बिहारी जी, मेरे प्रेम में, मेरी सेवा में कोई कमी रह गई? तो बिहारी जी बोले हैं कि भाई सच कहूं, तुम मेरे निष्काम भक्त हो, आज तक तुमने मुझसे कभी कुछ मांगा ही नहीं, इसलिए मैं क्या मुंह लेके तुम्हें दर्शन देता। यहाँ सभी भक्त तो मुझसे कुछ ना कुछ मांगने में लगे रहते हैं, कोई भक्त नहीं है जो मुझसे न मांगता हो, केवल और केवल तुम ही मुझे ऐसे मिले हो, इसलिए मैं जो मांगते हैं उन सभी से नजरें उठा के बात करता हूं, लेकिन तुमसे कैसे नजरें मिलाता। लेकिन तुमने आज रास्ते में उस कोढ़ी से कहा जिसने तुम्हारे पैर पकड़े थे कि बिहारी जी तुम्हारा कोढ़ ठीक कर दे, इसलिए मैं तुम्हें दर्शन देने आ गया। कि तूने आज पहली बार मांगा और वो भी अपने लिए नहीं दूसरे के लिए, और तू तो मेरा सच्चा भक्त है, हमेशा दूसरों की सेवा में लगा रहता है, और आज मैं तुझे दर्शन न देता तो कब देता भैया। अगर आज तुझे मैं दर्शन न देता तो मुझे पता है तू जीवित नहीं रहता। आज वो भक्त बहुत रोया कि प्रभु आज के बाद मैं कभी भी आपसे प्राण देने की जिद नहीं करूंगा, मुझसे अपराध हुआ है। तो बिहारी जी ने उन्हें खूब दर्शन दिए हैं। भक्त बहुत रोया है और उनका दर्शन पाकर उनकी छवि आंखों में बसाकर आज वो भक्त बिहारी जी के मंदिर में सजल नेत्रों से गया है। इस तरह से आज बांके बिहारी ने चमत्कार किया है और अपने भक्त पे कृपा की है। भगवान कहते हैं तुम सकाम हो तो भी कोई बात नहीं, तो भी आओ मेरे द्वारे, लेकिन निष्काम हो तो बात ही अलग है, सोने पे सुहागा। कैसे भी करके आओ तुम, मुझसे मिलने आओ, मैं तुम्हें दर्शन देने के लिए बैठा हूं। तो ये बांके बिहारी के चमत्कार की कथा मुझे पढ़ने को मिली, बड़ी प्यारी लगी तो मैं आपके लिए लेके आया। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। आगे भी बांके बिहारी जी की, श्री कृष्ण की, राधा रानी की, उनके भक्तों की कुछ कथा कहानियां, किस्से, प्रसंग और उनसे जुड़े हुए प्रश्न मैं आप तक लाता रहूंगा। आज की कथा को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।